Swapan Mahato और लेके आया हूँ और एक नया वीडियो। तो दोस्तों, इस वीडियो में animal और bird की सबसे ज़रूरी जो तीन चीज़ उसी के बारे में पूरा बताएंगे, जैसे कि टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी और ऑक्सीजन। ये तीनों चीज़ कैसे animal और bird के ऊपर इफेक्ट पड़ती है और उसकी body की गठन को भी कैसे change करती है और उस उसको सर्वाइव करने के लिए क्यों ये पूरा तीन चीज़ ज़रूरी है, उसी के बारे में बताऊंगा। और Indian climate में कहाँ कहाँ ये देखने को किस टाइप में मिलता है तो उसी के बारे में भी पूरा बताएंगे। तो मैं तो वेस्ट बंगाल में हूँ, तो इसी के खातिर मैं वेस्ट बंगाल के बारे में पूरा बताएंगे टेम्परेचर कैसे वेस्ट बंगाल में इफेक्ट पड़ती है animal और bird की। यहाँ टेम्परेचर लगभग ठंड के टाइम में टेन डिग्री तक आ जाता है और समर के टाइम में थर्टी फाइव से फोर्टी डिग्री आ जाता है। और जैसे कि दार्जिलिंग रहती है, टेम्परेचर कम रहती है, मतलब ह्यूमिडिटी वहाँ कम रहती है। और जैसे ही थोड़े दूर राजस्थान की तरफ जाओगे तो वहाँ टेम्परेचर की परिमाण और ज़्यादा रहती है, उसी से उसी के कारण वहाँ पे टेम्परेचर हाई होती है तो animal की हाइट भी बढ़ना स्टार्ट हो जाती है। तो ये तीन चीज़ टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी और ऑक्सीजन, इसी के डिपेंड करके animal और bird अपना लाइफ स्टाइल बढ़िया करती है। और जीने के लिए ये तीन चीज़ बहुत ज़रूरी है और ये कमती है और ये अप डाउन होती है, तो उसी के कारण भी बीमारियां भी आती है। तो आज फुल बताते हैं एक करके एक एक करके क्या क्या इफेक्ट होती है। मानो कि राजस्थान, राजस्थान में जाओगे तो animal, वहाँ का animal हाइट में थोड़ा बहुत बड़ी होती है, क्योंकि ज़्यादा होने के कारण खाना जैसे भी मिलता है उसको तो हाइट बहुत जल्दी बढ़ना स्टार्ट है। साथ में तमिलनाडु, केरला इधर जाओगे तो वहाँ भी टेम्परेचर हाई रहती है, इसलिए animal और bird देखने में काले रंग की होती है और ग्रोथ भी सही से होती है। और जैसे ही दार्जिलिंग के तरफ या हिमाचल या कश्मीर या कन्याकुरा कन्याकुमारी इस तरफ जाओगे तो यहाँ हमेशा टेम्परेचर कम रहती है, इसलिए जैसे ही टेम्परेचर हाई हो जाती है तो बारिश ऑटोमेटिक आ जाती है। तो इसी कारण यहाँ टेम्परेचर हमेशा लो भी रहती है। तो इसके कारण में क्या इफेक्ट पड़ती है animal के और bird के ऊपर? Animal और bird की body की वेट ज़्यादा होती है, उसके पैखम ज़्यादा होती है और के जगह में जो animal रहती है उसके लोम ज़्यादा होती है, हाइट थोड़ी कम होती है। और प्रॉब्लम क्या आती है, ह्यूमिडिटी कम रहती है वहाँ, क्योंकि ठंड ज़्यादा, इसका मतलब ह्यूमिडिटी भी कम रहेगी। और ठंड गर्मी ज़्यादा होगी तो क्या होगी, गर्मी ज़्यादा होती है तो वहाँ ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती है। तो ये बातें ज़रूर ध्यान रखें। जहाँ मानो ठंड ज़्यादा है वहाँ पे ह्यूमिडिटी की प्रॉब्लम ज़्यादा आएगी। और बीमारी क्या आएगी? नर्व्स रिलेटेड बीमारी, नर्व्स वीक होना, पैरालिसिस हो जाना, ये सारे बीमारी कॉमन है। और जहाँ टेम्परेचर हाई रहेगी वहाँ की animal की क्या क्या इफेक्ट पड़ती है? जहाँ टेम्परेचर हाई होती है वहाँ जैसे कि डाइजेस्ट प्रॉब्लम, स्किन डिजीज करो, animal animal related any problem वहाँ पे आती है तो उसको तीन चीज़ को हमेशा ध्यान रखें, टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी और ऑक्सीजन। आ गया तो गर्मी आ गया तो क्या होगा, बाष्पीभवन भी ज़्यादा होगा, झीलों में नदियों में जमा पानी बाष्पीभवन होना स्टार्ट हो जाएगा। तो एयर में क्या होगा, ह्यूमिडिटी लेवल बढ़ना तय है। तो जब ह्यूमिडिटी लेवल बढ़ना स्टार्ट हो जाता है तो नर्व्स रिलेटेड बीमारी ज़्यादातर आती है। तो इस टाइम आपको ह्यूमिडिटी
को कंट्रोल करने करने
कंट्रोल में रखना होगा। तो ये चीज़ें आप थोड़ी सी भी केयर में रखोगे तो बीमारी तो आना बिल्कुल मुमकिन नहीं है। ये तीनों चीज़ें animal और bird के सर्वाइव करने के लिए लाइफ टाइम की हेल्थ, लाइफ टाइम को हेल्थी करने में मदद करती है। जैसे ही आप हिमाचल में जाओगे तो वहाँ क्या दिखेगा आपको, ज़्यादातर ऐसे ऐसे प्लांट्स दिखेंगे जो कि ठंड सहने में माहिर होती है, जैसे कि रोजवीड और महगनी, ऐसे चिर सबुज वृक्ष मिलेगा जो कि हमेशा सबुज और ग्रीन रहता है। दूसरी तरफ गर्मी के जगह में जाओगे जैसे कि राजस्थान, तो वहाँ पे क्या दिखेगा आपको, वहाँ पे टेम्परेचर हाई होती है तो पानी भी लेवल भी नीचे रहता है। तो वहाँ पे क्या क्या प्लांट देखने को मिलता है, जैसे कि मानो आप ठंड के जगह के हो और गर्मी के जगह में जा रहे हो तो आपको दिक्कत आना तय है, क्योंकि आप ठंड ठंड से
रिसेंटली अब ठंड से हो, होकर
गर्मी के तरफ आ रहे हो तो वहाँ पे आपको बॉडी में भी प्रॉब्लम दिखेगा। इसके लिए आपको क्या करना है, ये प्रॉब्लम आपको झेलने के लिए नेचुरल फीड खाना होगा। तो नेचुरल फीड क्या है ये नहीं जानते हैं तो उसके लिए मैं बहुत सारे वीडियो बनाया हूँ, नेचुरल फीड का इस्तेमाल क्या करे, नेचुरल फीड कौन सा फीड है, तो ये बातें आप आसानी से ऑब्जर्व करोगे तो आसानी से आपको समझ भी आएगा, ठीक है। तो और एक बार मैं फिर डिटेल्स बता देता हूँ। Difference Indian climate difference area में डिफरेंस टाइप के देखने को मिलते हैं, जैसे कि राजस्थान जहाँ पे टेम्परेचर हाई रहती है तो इस टाइम यहाँ पर animal और bird की हाइट भी जल्दी ग्रोथ होती है। और
लगभग बहुत अदर्स अदर्स
इंडिया की आदर्श जगह में इतना हाइट की animal नहीं देखने को मिलेगी। दूसरे तरफ ठंड की जगह जैसे कश्मीर, हिमाचल, कन्याकुमारी, यहाँ पर जाओगे तो आपको ज़्यादातर कम हाइट की animal और bird दिखने को मिलेगा। कम हाइट होगा मतलब उसका वेट
और लंबी।
ज़्यादा दिखेगा, वेट और लोम ये दोनों ज़्यादा दिखेगा, क्योंकि यहाँ टेम्परेचर कम रहती है तो उसे झेलने के लिए ऑटोमेटिकली अपना body का structure ऐसा बन जाता है animal और bird का। जैसे ही आप वेस्ट बंगाल में आओगे तो यहाँ ना बड़ा ना छोटा, दोनों में इतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं मिलेगा, लगभग सभी एक ही प्रकार के दिखेंगे, क्योंकि यह टेम्परेचर बेसी अप डाउन नहीं होता यहाँ। ठीक है दोस्तों, तो टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी और ऑक्सीजन ये तीनों के बारे में और कुछ दिक्कत है आपको जानने में की तो कमेंट में ज़रूर पूछे, मैं Swapan Mahato उसके लिए और एक video ज़रूर लाऊंगा। और फार्म में टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी इस कारण में आपको कुछ दिक्कत आती है तो मुझे कमेंट करें, मैं उसका प्रॉब्लम ज़रूर आपको सॉल्व करने की कोशिश करूंगा और आसान सा इलाज बताऊंगा कैसे आप उससे छुटकारा पा सके, कैसे आसानी से समझ ले टेम्परेचर बढ़ रहा है मतलब क्या बीमारी है, टेम्परेचर घट रहा है मतलब क्या बीमारी है। तो ये सब चीज़ें आपको माइंड में घुसाना पड़ेगा। इसके लिए ना कि आपको कुछ मेडिसिन का यूज करना है ना कुछ करना है, सिर्फ नेचुरल मेडिसिन का यूज करना है। उसका इलाज भी नेचर के पास है। नेचर, नेचर जैसे आपको इफेक्ट में ला रही है, नेचर के कारण से आपको बीमारी आ रहा है, मतलब नेचर के पास ही उसका इलाज भी है। तो आपको फिर समझना है इसके लिए ये इलाज है। ठीक है, तो आसानी से समझ लोगे तो ये तो आसानी से आप छुटकारा भी पा सकती हो। ठीक है दोस्तों, तो नेचर के कारण में जो बीमारी आती है उसके लिए और दूसरे जगह की ज़रूरत नहीं, नेचर के पास ही आपको जाना पड़ेगा। और नेचुरल मेडिसिन जानना चाहती है तो उसके लिए मैं बहुत सारे video बना चुका हूँ, तो आप देख सकते हो आसानी से। और नेचर की जो नेचर की अप डाउन की और ह्यूमिडिटी टेम्परेचर अप डाउन के कारण से जो बीमारी है वो आप हमलावर है तो ये तो आपको ज़रूरी होगी, तो आप ज़रूर देखें दोस्तों। ओके दोस्तों, बाय।